हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है educationbite पर। आज मैं आपका संस्कृत विषय का जो टॉपिक है श्लोक और सूक्तियाँ, जिनकी हिंदी में अर्थ आपसे हर बार परीक्षा में पूछे जाते हैं, वही टॉपिक लेकर के आई हूँ। ये टॉपिक मैंने आपका छुड़वा दिया था, बोला था आपका एग्ज़ाम टाइम पे ही करवाऊंगी। तो आज मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट श्लोक और सूक्ति के अर्थ कराने जा रही हूँ। या तो आपको एग्ज़ाम में यहीं से कोई ना कोई श्लोक और सूक्ति मिल जाएंगी, और अगर ऐसा होता है कि प्रश्न में कोई अलग श्लोक या सूक्ति आ रही है तो इतनी सूक्तियों के अर्थ, श्लोकों के अर्थ जानने के बाद आप खुद से भी थोड़ा बहुत अर्थ निकालना सीख जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं आपकी आज की क्लास। मैंने जो भी, अ, आपके पूछे गए हैं पिछले वर्षों में जो भी सूक्तियाँ श्लोक आई हैं उनके आगे ईयर डाल दी है। सबसे पहली आपकी सूक्ति है त्याज्यम न धैर्य विधुरे अपि काले। ठीक है, यानी कि त्याज्यम न धैर्य, धैर्य का त्याग नहीं करना चाहिए, विधुरे अपि काल यानी कि संकट के काल में हमें धैर्य नहीं त्यागना चाहिए। पहली सूक्ति थी आपकी, पूछी गई है 2021 में। अगली है आपकी विनाश काले विपरीत बुद्धि। विनाश काले विपरीत बुद्धि सुनी भी है और बहुत सारे लोग इसको बोलते भी हैं अपनी डेली की बोलचाल की भाषा में। विनाश काल यानी कि वि-, बुरे दिनों में या फिर विनाश काल के समय जो बुद्धि होती है वो क्या हो जाती है, विपरीत हो जाती है। अगला है आपका विद्या ददाति विनयम। तो विद्या ददाति मीन्स देती है और विनयम मीन्स विनय, यानी कि विद्या विनय देती है। सूक्ति है आपकी। अगला बढ़ते हैं आगे। न्यायात पथा प्रविचलन्ति पदम न धीरा। न्यायात पथा यानी कि न्याय के मार्ग से चलते हुए कौन लोग, जो धीर पुरुष होते हैं वो कभी भी विचलित नहीं होते हैं। वीर पुरुष और धीर पुरुष न्याय के मार्ग पर चलते हुए कभी विचलित नहीं होते हैं। ये आपकी अगली सूक्ति, सूक्ति थी, ये आपकी पूछी गई है 2019 में, और विद्या ददाति विनियम 2020 में पूछी गई है। कल के पेपर में ही मैंने ये सूक्ति आपकी कराई थी। अगला है नहीं नहीं ज्ञानेन सदृशम पवित्र मिहि विद्यते। नहीं ज्ञानेन यानी कि ज्ञान के समान कुछ भी पवित्र नहीं है। सदृशम मीन्स समान, पवित्र मीन्स पवित्र, और विद्यते मीन्स इस संसार में कुछ भी ऐसी कोई चीज़ विद्यमान नहीं है जो ज्ञान के समान पवित्र हो। समझ में आ गई बात? नहीं ज्ञानेन सदृशम पवित्र ही विद्यते, ज्ञान के समान इस संसार में कुछ भी पवित्र नहीं है। आगे बढ़ते अगला क्या है, उदार चरितानाम तु वसुधैव कुटुंबकम। इंपॉर्टेंट सूक्ति है, ध्यान रखना इसको। उदार चरितानाम यानी कि उदार चरित्र वाले जो लोग होते हैं उनके लिए पूरा संसार यानी कि पूरी वसुधा बोल सकते हैं। वसुधा, वसुधैव का मतलब क्या है, पूरी वसुधा जो है, धरती है, वो एक कुटुंब के समान है। कुटुंब का मतलब होता है परिवार के समान है। क्लियर? उदार चरित्र वालों के लिए जो संसार है, ये पूरी पृथ्वी है, क्या है, एक कुटुंब के समान है, परिवार के समान है।
अगली आपकी सूक्ति है, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। जननी जन्मभूमिश्च यानी कि जननी और हमारी जन्मभूमि दोनों ही स्वर्ग से बढ़कर हैं। ठीक है, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। जननी यानी कि माता और जन्मभूमि जहाँ पर हमने जन्म लिया है, वो भूमि हमारी दोनों ही स्वर्ग से बड़ी होती हैं। अगली आपकी सूक्ति है, आलस्यम ही मनुष्याणाम शरीरस्थो महान रिपुः। यानी कि आलस्यम ही, आलस्य मनुष्य के शरीर का या मनुष्य के शरीर में विद्यमान सबसे बड़ा शत्रु है। रिपु का मतलब होता है शत्रु। यहाँ से आपको शत्रु का पर्यायवाची भी मिल रहा है क्या? रिपु। समझ में आ गई बात? याद रखना, इंपॉर्टेंट सूक्ति है। यहाँ पर आप और भी ऐड कर सकते हो सूक्ति में, आलस्य ही मनुष्य के शरीर में विद्यमान उसका घोर शत्रु है। अर्थार्थ करके थोड़ा बहुत अगर टाइम बचे तो ऐड कर देना, वरना सूक्ति में इतना पर्याप्त है। ठीक है, अगली आपकी सूक्ति है, आत्मनः प्रतिकूलानि परेशां न समाचरेत। आत्मनः प्रतिकूलानि, हमारी आत्मा को जो प्रतिकूल है यानी कि जो अच्छा नहीं लगता, अनुकूल मीन्स ठीक लग रहा है, उसके साथ में प्रतिकूल उसका विपरीत है, यानी कि हमारी आत्मा के लिए जो चीज़ें प्रतिकूल हैं, यानी कि ऐसे व्यवहार जो हमारी आत्मा को ही नहीं अच्छे लग रहे हैं, परेशान न समाचरेत, परेशान मीन्स दूसरों के लिए, समाचरेत मीन्स उनके साथ भी वैसा व्यवहार हमें नहीं करना चाहिए। जो व्यवहार हमें अपने लिए अच्छा ना लगे वैसा व्यवहार दूसरों के साथ नहीं करना चाहिए। अगली सूक्ति है आपकी हितम मनोहारी च दुर्लभम वचः। इम्पॉर्टेंट सूक्ति है और इसका अर्थ है कि हितम मनोहारी यानी कि हितकर और मनोहारी मीन्स मनोहर लगने वाले, दोनों ऐसे वचन जो हितकर भी हों, हमारे लिए हित में भी हों और हमारे मन को भी अच्छे लगे, ऐसे वचन बहुत ही दुर्लभ हैं। ठीक है, आपको जैसे अगर कोई एडवाइस देता है कि ऐसा काम करो या आपको कुछ भी काम बता दिया जाए करने को, तो वो मतलब बहुत ही मुश्किल या ऐसे बहुत ही कम बातें मिलेंगी जो हमारे हित में भी कोई बोले और हमारे मन को वो प्रिय लगे। ठीक है, अगर आप किसी से एडवाइस लो कि परीक्षा में कैसे पास होंगे, तो वो सीधे सीधे बोलेगा ना कि मेहनत करिए, पढ़ाई करिए, तो बोलेगा नहीं कि आराम से बैठ के मौज मस्ती करिए, आराम से पास हो जाओगे। तो ऐसे बहुत ही कम कंडीशन होंगी, कम कंडीशन क्या, बहुत ही दुर्लभ चीज़ें हैं जहाँ पर हितकारी और मनोहारी बातें एक साथ मिल जाएं। अगला आपकी सूक्ति है विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम। विद्याधनम यानी कि विद्यारूपी धन, सर्वधनम यानी कि सभी धनों में प्रधान है, यानी कि विद्यारूपी धन सभी धनों में प्रधान है, अर्थात सर्वश्रेष्ठ है।
क्लियर होगी ना? बहुत टफ नहीं होती, आप चाहें तो इनको तोड़ तोड़ के आराम से अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो। अगली आपकी सूक्ति है विभूषणम मौन पंडिताम। विभूषण मीन्स क्या होता है? आभूषणम। ठीक है, मौन पंडिताम यानी कि मूर्खों के लिए सबसे बड़ा गहना अगर बोला जाए तो चुप रहना ही है। अगर मूर्ख व्यक्ति कहीं ज़्यादा बैठकर बात करेगा तो अगर किसी सभा में है, और जैसे कालिदास के बारे में सुना था ना, कालिदास जी महामूर्ख थे बिल्कुल। जब उनका शास्त्रार्थ करवाया था तो उनसे बस यही कहा था, बिल्कुल चुप रहना, बोलना नहीं। इसीलिए कहते हैं अगर कोई मूर्ख व्यक्ति है, किसी सभा में बैठा है तो चुप रहे, शांत रहे, बोले ना। ज़्यादा बोलेगा तो उसका जो गुण है मूर्खता का वो प्रकट हो जाएगा। समझ में आ गया? मूर्खों का जो सबसे बड़ा गहना है वो क्या है? शांत रहना या चुप रहना। कालिदास के बारे में सुना होगा, अभिज्ञान शाकुंतलम के रचयिता हैं। बाद में ये सब चीज़ें उन्होंने लिखी हुई हैं, जब स्टार्टिंग में उनकी आप लोगों ने स्टोरी पढ़ी होगी तो बोला जाता है कि वो एक महामूर्ख व्यक्ति थे, कुछ नहीं आता था उनको। अगला आपका श्लोक क्या है? अब श्लोक की बात करें तो सबसे पहले हम भगवान का ही ध्यान कर लेते हैं। और सबसे पहला आपका जो श्लोक है वो है त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविड़म त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देवा। ठीक है, तुम ही माता हो और तुम ही मेरे पिता हो। त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव, तुम ही बंधु हो, और चा का अर्थ होता है और, चा मीन्स क्या होता है? और। तुम ही बंधु हो यानी कि भाई हो, और तुम ही मेरे सखा हो। त्वमेव विद्या, तुम ही विद्या हो, च मीन्स और, द्रविड़म त्वमेव, यहाँ पर विद्या कर देना, ठीक है। तुम ही विद्या हो और तुम ही धन हो। त्वमेव सर्वं मम देव देवा, हे देवों के देव तुम ही क्या हो, मेरे सब कुछ हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला आपका क्या है, ये श्लोक आपका पूछा गया था, प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जन्तवः तस्मात् तदैव वक्तव्यं वचने का दरिद्रता। प्रिय वाक्य बोलने वाले, प्रिय वाक्य प्रदानेन, प्रिय वाक्य प्रदान करने से या प्रिय वाक्य बोलने से, सर्वे मीन्स सभी, तुष्यन्ति जन्तवः सभी जीव जंतु क्या होते हैं, संतुष्ट हो जाते हैं। तस्मात् तदैव वक्तव्यम, इसीलिए हम सभी को क्या करना चाहिए, प्रिय वचन बोलने चाहिए। वचने का दरिद्रता, प्रिय वचन बोलने में दरिद्रता कैसी, यानी कंजूसी कैसी। 2022 और 21 दोनों में ही प्रश्न आया है, ध्यान रखिएगा इसको, इम्पॉर्टेंट श्लोक है ये आपका। अगला आपका सुभाषितानी से श्लोक आया हुआ है। श्लोक क्या है, पढ़ते हैं। पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि जलमन्नं सुभाषितं मूढ़े पाषाणखण्डेषु रत्न संज्ञा विधीयते। पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि, पृथ्वी पर त्रीणि मीन्स तीन, रत्नानि मीन्स रत्न है। कौन कौन से वो तीन रत्न हैं? जल, जल अन्नम, अगर इसको जलमन्नम को तोड़ोगे ना तो क्या बनेगा, जलम प्लस अन्नम, ठीक है, यानी कि कौन कौन से अन्न मिल रहे हैं, जल सॉरी रत्न मिल रहे हैं। पहला रत्न है जल, दूसरा रत्न है अन्न और तीसरा रत्न है सुभाषितम। सुभाषितम का मतलब होता है अच्छे वचन, अच्छी बातें, ठीक है। तो पृथ्वी पर तीन रत्न कौन कौन से हैं? जल, अन्न और अच्छे वचन। मूढ़े पाषाण खंडेशु, मूढ़े मीन्स मूर्ख, पाषाण खंडेशु रत्न संज्ञा विधीयते। मूर्ख लोग जो पाषाण के टुकड़े होते हैं, पत्थर के जो खंड होते हैं, उनको रत्न की संज्ञा देते हैं। और यही आपका अर्थ लिखा है, पृथ्वी पर तीन रत्न हैं, जल, अन्न और अच्छे वचन। फिर भी मूर्ख लोग पत्थर के टुकड़ों को रत्न कहते हैं। समझ में आ गई? और यहाँ से आप निकालना सीख भी गए। आगे बढ़ते हैं, अगला आपका क्या है? तेजो तेजो असि तेजो मही देहि, वीर्यम असि वीर्यमहि देहि, बलम असि बलम मयि देहि, ओजो असि ओजो मयि देहि। क्या अर्थ है इसका? ईश्वर से प्रार्थना की जा रही है, आराधना की जा रही है। यहाँ पर ये प्रश्न, ये वाला श्लोक भी आपका 2018 में आया था। क्या आराधना कर रहे हैं ईश्वर से? तेजो असि तेजो मही देहि, हे ईश्वर, हे भगवान, आप तेज स्वरूप हैं और मुझको तेज प्रदान करें। वीर्यम असि वीर्यमही, आप वीर्यवान हैं, वीरता के प्रतीक हैं, तो मुझको वीरता या पराक्रम प्रदान करें। बलम असि बलम मयि देहि, आप बलवान हैं और मुझको बल दें। ओजो असि ओजो मही देहि, आप ओजस्वी हैं और आप मुझे ओजता या ओजस्विता प्रदान करें, ठीक है, या ओजस्वी बनाएं, ये भी बोल सकते हो, वो आप अपनी लैंग्वेज में लिख दीजिए, ठीक है। देखो, हमें संस्कृत का विद्वान नहीं बनना और ना हम इतने कम समय में बन पाएंगे। आपके एग्ज़ाम में 25 नंबर की संस्कृत आनी है तो आपका प्रयास रहना चाहिए कि हम पेपर इतना करके आएँ कि हमारी इन पेपर में बैक ना लगे, ठीक है। जिनको संस्कृत नहीं आती, मैं उनकी देखो संस्कृत आती वैसे किसी को भी नहीं है, थोड़ा बहुत हम पढ़ें और हम पास हो जाएं, या फिर जो थोड़ा बहुत जिनको थोड़ा इंटरेस्ट लेते हैं संस्कृत में वो अपने और अच्छा स्कोर कर सकते हैं, ट्वेंटी प्लस भी ला सकते हैं, ऐसी कोई परेशानी की बात नहीं है। इसलिए श्लोक वगैरह की बात ये रही कि श्लोक बहुत हैं, सूक्तियाँ बहुत हैं, कम से कम सौ दो सौ सूक्तियाँ भी अगर मैं आपको करा दूँगी तो उनमें से भी बहुत मुश्किल है कि आपको कोई सूक्ति मिले ही। जैसे पर्यायवाची शब्द होते हैं, विलोम शब्द होते हैं, बहुत मुश्किल होता है कि आपको वही मिल जाए एग्ज़ाम में, ऐसा नहीं होता ना। इसीलिए कोशिश आपको ऐसी करनी है कि आप सूक्ति और श्लोकों के अर्थ देख लीजिए, बाद में जब आपके एग्ज़ाम में आए तो आप उनका अनुवाद अपने अनुसार कर लें। आगे बढ़ते हैं, अगला आपका श्लोक क्या है? ये आपका गीता का श्लोक है, श्रीमद् भगवद गीता का। क्या श्लोक है? नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः न चैनम क्लेदन्त्यापो न शोष्यति मारुतः। नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि, ना शस्त्र काट सकता है, नैनम दहति पावका, ना उसको आग जला सकती है, न चैनम क्लेदंत्यापो, ना ही उसको कभी पानी भिगो सकता है, और ना शोषयति मारुता, ना कभी उसको हवा सुखा सकती। किसके बारे में बात की गई है? आत्मा के बारे में। भगवत गीता में ये बात बोली गई है, जब कृष्ण जी अर्जुन को दे रहे थे, जब अर्जुन ने वहाँ युद्ध करने से मना कर रहे थे, पीछे हट रहे थे कि मैं अपने परिवारजनों के साथ कैसे युद्ध करूँगा, तो वहाँ पे श्री कृष्ण ने बहुत श्लोक दिए हुए हैं जो आपकी गीता के नाम से प्रचलित हैं। तो वहीं उसी का एक श्लोक है, नैनम छिदन्ति शस्त्राणि, की आत्मा को ना तो कभी भेदा जा सकता है, यानी कि ना तो कभी उसको शस्त्र काट सकते हैं, ना ही कभी उसको आग जला सकती है। पावकः मीन्स क्या होता है? आग, ठीक है। ना कभी उसको पानी भिगो सकता है, और ना शोष्यति मारुता, ना ही कभी उसको हवा सुखा सकती है। मारुता का मतलब क्या है? हवा। यहाँ से देखो कितने सारे पर्यायवाची आपको मिल रहे हैं। एक आग का पर्यायवाची मिल गया पावक, ठीक है। अगला आपका क्या है श्लोक? यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। अब वो जो हैं या कहते हैं कृष्ण जी हैं, वो अर्जुन से कह रहे हैं, हे अर्जुन, जब जब धर्म की हानि या ग्लानि होती है या उसका लोप होता है, जब जब धर्म नष्ट हो रहा होगा, ठीक है, उसकी हानि हो रही होगी, अभ्युत्थानम अधर्मस्य, और जब जब अधर्म की वृद्धि हो रही होगी, तब तब मैं धर्म के अभ्युत्थान के लिए, धर्म की बढ़ोतरी के लिए स्वयं की रचना करता हूँ, अर्थात इस पृथ्वी पर उत्पन्न होता हूँ या अवतार लेता हूँ। सृजामि हम मीन्स सृजन करता हूँ, ठीक है, यानी कि और सृजन का मतलब क्या है? खुद का निर्माण करता हूँ, ठीक है, खुद की रचना करता हूँ। यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारता, जब जब धर्म की हानि होगी, ग्लानि होगी, उस टाइम पे क्या होगा? अब धर्म की हानि हो रही है तो अधर्म चरम सीमा पे पहुँचने लगेगा, और उस टाइम पर धर्म के अभ्युत्थान के लिए, धर्म के उत्थान के लिए जो भगवान है स्वयं अवतार लेते हैं, ये बात कही गई है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्या है आपका श्लोक? परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। परित्राणाय साधूनां, सज्जन पुरुषों के कल्याण के लिए, परित्राणाय साधूनां यानी कि साधुओं के, सज्जन पुरुषों के कल्याण के लिए, विनाशाय च दुष्कृतां, दुष्टों का विनाश करने के लिए, दुष्कर्मियों का विनाश करने के लिए, धर्म संस्थापनार्थाय, धर्म की स्थापना करने के लिए, संभवानी युगे युगे, मैं जो श्री कृष्ण हूँ युगों युगों में प्रत्येक युग में जन्म लेता आया हूँ। कृष्ण जी के द्वारा ये बात कही गई है, ठीक है। ये भी आपका गीता में ही आता है। अगला आपका क्या है? ये बहुत ही इम्पोर्टेंट श्लोक है और सही बताएं तो हम सभी को अपने जीवन में ना इस श्लोक का अनुसरण करना भी चाहिए। क्या है श्लोक? कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, मा कर्मफल हेतुर्भू माते संगोस्ति कर्मणि। कर्मण्येवाधिकारस्ते, ये कहा गया है गीता में कि तेरा कर्म में ही अधिकार है। हम सभी का अधिकार कहाँ पर होता है? काम करने में, यानी कि कर्म करने में, उनके फलों में कभी नहीं। हमारा ना, हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि हम जो काम कर रहे हैं इसका क्या फल निकलेगा या क्या होगा, कैसे होगा, इस पे हमारा कभी कोई अधिकार है ही नहीं। हमारा जो अधिकार है वो किसमें है? कर्म में है। माँ कर्म फल हेतुर्भू माते संगोस्त कर्मणि, इसीलिए कहा गया है कि तू फल की दृष्टि से कर्म मत कर, यानी कि फल की चिंता करते हुए कर्म मत कर, और ना ही ऐसा सोच कि फल की, फल की आशा के, फल की आशा के बिना कर्म क्यों करूँ। अगर मैं सोच नहीं रहा हूँ कि मुझे फल क्या मिलेगा तो मैं कर्म क्यों करूँ। ये सब चीज़ें हमें नहीं सोचनी चाहिए। बस क्या करना है, सिर्फ कर्म करते रहना है, फल की चिंता नहीं करनी है। ठीक है, सुननी भी होगी बातें, ये सभी लोग कहते भी हैं, जो पूर्वज थे वो कहते भी थे कि कर्म की चिंता मत कर, फल की चिंता मत करो और कर्म करते रहो। ठीक है, इंपॉर्टेंट श्लोक है ये। बिना फल की चिंता किए हुए हमें कर्म करता रहना, कर, करते रहना चाहिए। जैसे आप लोग ये मत सोचो एग्ज़ाम में कितने मार्क्स आएंगे, क्या आएंगे, अपना टारगेट सेट कर लिया, बस अब मेहनत करने में लग जाओ, काम करने में लग जाओ। अगला आपका श्लोक क्या है? विद्या ददात विनयम विनयाद याति पात्रताम पात्रत्वात् धनमाप्नोति धनात् धर्मः ततः सुखम। विद्या ददात विनयम, विद्या विनय देती है। विनयाद याति पात्रताम, विनय से पात्रता यानी कि चरित्रता, करेक्टर आ जाता है ना। एक पात्रता क्या है? करेक्टर है। विनय से पात्रता आती है। पात्रत्वात् धनमाप्नोति, पात्रता से क्या होता है? धन की प्राप्ति होती है या धन आता है। धनात् धर्मः तथा सुखम, और धन से धर्म होता है और धर्म से हमें सुख की प्राप्ति हो जाती है। समझ में आ गया होगा, इजी था ये, ये आपका पूछा गया था शायद। अच्छा, ये सूक्ति आई थी विद्या ददाति विनयम। अगला है आपका श्लोक, व्रतम यत्नेन संरक्षेत वित्तमेति याति च अक्षीणो वित्ताक्षीणो व्रतस्तु हतो हतः। व्रतम यत्नेन संरक्षति, व्रतम मीन्स क्या है? व्रत यानी कि हमारा चरित्र, हमारा व्यवहार, हमारा बर्ताव। ठीक है, मनुष्य को अपने बर्ताव, अपने व्यवहार, अपने चरित्र की यत्न पूर्वक यानी कि प्रयत्न पूर्वक रक्षा करनी चाहिए। संरक्षण मीन्स क्या होता है? रक्षा करना। वित्त में याति चा, वित्त मीन्स क्या होता है? सभी जानते हैं ना वित्त। वित्त मंत्री कौन है? जरा कमेंट में लिख के बताओ सभी लोग, पता है कि नहीं पता है वित्त मंत्री कौन है? वित्त मीन्स होता है धन। तो जो धन है वो क्या है? धन तो आएगा चला जाएगा। जैसे आपको मम्मी पापा देते होंगे पैसे, अब तो खैर बहुत से बच्चे खुद भी अपने कुछ ना कुछ करने लगे होंगे। तो जो धन क्या है, आपके पास आज है कल नहीं होगा, या आज नहीं है तो कल होगा। तो धन का क्या है, धन तो आएगा और चला जाएगा। अक्षीणो वित्तः क्षीणो, जो धन है ना उसका नष्ट होना कोई नष्ट होना नहीं होता, परंतु यदि व्रत का यानी कि चरित्र अगर नष्ट हो गया तो हमारा सब कुछ नष्ट हो जाता है। समझ में आ गई बात? इंपॉर्टेंट श्लोक है। व्रतम यत्नेन संरक्षेत वित्तमेति याति चा, व्रत की यत्नपूर्वक रक्षा करो, धन तो आता है और चला जाता है। अक्षीणो वित्तः क्षीणो व्रतस्तु हतो हता, अक्षीणो यानी कि व्रत जो हमारा वित्त है, धन है, वो नष्ट हो जाए तो कोई बात नहीं, नष्ट हो गया तो हो गया, लेकिन अगर चरित्र नष्ट हो गया तो सब कुछ नष्ट हो गया। अगला है उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ते कार्याणि न मनोरथा, न ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगा। ये भी आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, यानी कि हम स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है। उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ते, उद्यम मीन्स क्या होता है? परिश्रम। परिश्रम से ही क्या है, जो हमारे कार्य हैं, मनोरथ हैं, वो सिद्ध होते हैं। ऐसा नहीं कि मन में सोचते रहे कि आज हम पूरा का पूरा संस्कृत ख़त्म कर देंगे पढ़ के, सोच रहे हैं कर नहीं रहे हैं, तो सोचने से ख़त्म नहीं होगी ना। या संस्कृत रिवीजन करनी है, या शैक्षिक मूल्यांकन का पेपर रिवाइज़ करना है, आज रिवाइज़ कर लेंगे, सोचने से नहीं होगा। यानी कि कार्य से ही जो है कर्म करोगे तभी परिश्रम से ही ये चीज़ें सिद्ध होती हैं, सोचने से या इच्छा करने से नहीं। ना ही सुप्तस्य सिंह से, जैसे सोते हुए सिंह के मुख में प्रविशंति मीन्स प्रवेश करना, मुख मीन्स मुखे मृगाः, जैसे सोते हुए सिंह के मुख में हिरन स्वयं प्रवेश नहीं करता है। फिर से बताते हैं, कार्य परिश्रम से ही सिद्ध होता है, इच्छा करने से नहीं। जिस प्रकार सोते हुए शेर के मुख में हिरन स्वयं प्रवेश नहीं करता है। ठीक है, अगला है आपका वरमेको गुणी पुत्रो न च मूर्ख शतान्यपि एकश्च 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 चंद्रस्तमो हन्ति न च तारे गणो अपि च। ठीक है, क्या है? वरमेको गुणी पुत्रो, यानी कि वरमेको गुणी पुत्रो न च मूर्ख न च मूर्ख शतान्यपि, यानी कि सौ मूर्ख पुत्रों से, शत मीन्स सौ, ठीक है, सौ मूर्ख पुत्रों से एक गुणी पुत्र, वर मेको, वर मीन्स वर मेको तोड़ोगे तो क्या निकलेगा? वर एको, यानी कि एक गुणवान पुत्र अच्छा होता है। जिस प्रकार से एकश्च चंद्रमा, एक चंद्रमा अकेला इकलौता एक चंद्रमा हंति मीन्स हर लेता है सारे अंधकार को। और जो तारे होते हैं आपने देखा है ना रात्रि में, अगर जैसे अमावस्या का दिन है या और कोई दिन है आपका, अगर पूर्णिमासी नहीं है, पूर्णिमा के दिन कितना उजाला होता है, इकलौता चंद्रमा ही सारा क्या अंधकार हर लेता है। वहाँ पर जो तारे हैं जिनके पास खुद का स्वयं का प्रकाश है, वो उस अंधकार को दूर नहीं कर पा रहे ना। बस वही बात कही गई है कि सौ मूर्ख पुत्रों से एक गुणवान पुत्र बेहतर है। जिस प्रकार सौ तारे मिलकर भी अंधकार को दूर नहीं कर सकते, उस वो वो अंधकार एक अकेला चंद्रमा दूर कर देता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला आपका लास्ट श्लोक है, ये 2020 में पूछा गया था, ज़्यादा मैंने नहीं लिए हैं। क्या है? विद्या विवादाय धनम मदाय, कल ही मैंने जस्ट कराया है। विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशां पर पीड़नाय खलस्य साधो विपरीत मेदद ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। विद्या विवादाय, खल मीन्स होते हैं दुष्ट, दुर्जन, ठीक है। दुर्जन लोगों के लिए जो विद्या होती है उनकी विवाद के लिए होती है, धन मद के लिए, घमंड करने के लिए, शक्ति दूसरों को परेशान करने के लिए होती है। जबकि जो सज्जन होंगे, साधु होंगे, वो उनका इसका उल्टा होता है। अगर उनके पास विद्या है तो उनकी विद्या किसके लिए होती है? उनकी विद्या ज्ञान के लिए होती है। किसके लिए होती है? विद्या कहाँ गई? हाँ, विद्या किसके लिए? ज्ञान के लिए। धन किसके लिए? दान के लिए। और शक्ति दूसरों की रक्षा करने के लिए होती है, कमजोरों की या दूसरों की रक्षा करने के लिए। ठीक है, तो लगभग आपके थर्टीन श्लोक थे और ट्वेल्व आपकी सूक्तियाँ थीं, कंप्लीट हो चुकी हैं। उम्मीद कर रही हूँ क्लास आपको अच्छी लगी होगी। क्लास को लाइक कर दीजिए अगर आपको अच्छी लगी है तो, और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे आपकी अगली क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए। और उम्मीद कर रही हूँ आप लोग यहाँ से आराम से कुछ ना कुछ अर्थ निकालना सीख गए होंगे। देखो, पूरा का पूरा सटीक अर्थ नहीं निकाल पाएंगे, कोई बात नहीं। और ऐसे बहुत से शब्द हैं हमारा शब्दकोश, क्योंकि हमारी मातृभाषा हिंदी ही रही है तो हम संस्कृत हिंदी लगभग समान है, तो कुछ तो अर्थ आराम से निकाल लेंगे। इसलिए परेशान नहीं हो कि श्लोक आएगा अर्थ कैसे निकालेंगे, सटीक अर्थ नहीं निकलेगा फिर भी थोड़ा बहुत अर्थ तो आप आराम से निकाल लेंगे। दो में से कम से कम एक या डेढ़ नंबर तो आराम से मिल ही जाएगा, तो परेशान नहीं होना इस श्लोक के लिए। मिलेंगे फिर आपकी अगली क्लास में, अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.